Hello defence, welcome to my channel. तो jssc je के यहाँ पर रिजल्ट के बारे में बात करने वाले हैं। तो फिलहाल jssc je के रिजल्ट के रिगार्डिंग एक अपडेट निकल कर आ रहा है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीन पर भी कि आप लोग का फिलहाल एक अपडेट है। तो रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लास्ट देखिए, कहीं पर स्किप मत कीजिएगा एंड वीडियो को भी ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि जो भी यहाँ पर वेट कर रहे हैं jssc je का वो भी यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो जो न्यूज़ निकल कर आ रहा है कि जेएसएससी ने पुलिस से मांगा सदर थाना में दर्ज मामले का जांच प्रतिवेदन। तो यहाँ पर देख सकते हो फिलहाल जो है सदर थाना से यहाँ पर जो जो मामला दर्ज है उसको लेकर यहाँ पर जो जांच प्रतिवेदन जो है जेएसएससी की तरफ से मांगा गया है। यहाँ पर नीचे देख सकते हो पूरा यहाँ पर डिटेल बताया गया है कि झारखंड डिप्लोमा स्तर जूनियर इंजीनियर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का रिजल्ट का प्रकाशन अब तक नहीं किया गया। यहाँ पर पता है कि आप लोग का रिजल्ट जो एग्जाम आज कंडक्ट हुआ है बहुत दिन हो गया, यहाँ पर देखोगे करीबन छः महीने होने को चले हैं फिलहाल। एंड यहाँ पर देख सकते हो रिजल्ट अभी तक जारी नहीं किया गया। यह स्थिति तब है जब झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी की ओर से परीक्षा का फाइनल संशोधित उत्तर कुंजी व रिस्पॉन्सिव जारी किया जा चुका है। यहाँ पर लिखा गया कि आप लोग का जो है पता भी ये सब चीज़ आप लोगों को, क्योंकि यहाँ पर जो आप लोगों को कुछ दिन पहले रिस्पॉन्सिव जारी किया गया था संशोधित, वो भी बहुत लेट से जारी किया गया। मतलब jssc je की अगर स्टार्टिंग से बात किया जाए एग्जाम का लेके यहाँ पर जो है आप लोग का फिलहाल आंसर की तक रिजल्ट तो अभी जारी नहीं हुआ है। तो इतना मतलब लंबा प्रोसेस है कि इसमें बताया नहीं जा सकता। यहाँ पर जो रिजल्ट आप लोग का जो लेट हो रहा है एंड आंसर की देखोगे तो लेट, उसमें फाइनल आंसर की देखोगे तो उसमें भी लेट है। एंड यहाँ संशोधित जो आप लोग का जारी किया गया रिस्पॉन्सिव और फाइनल आंसर की उसमें भी लेट किया गया, तो लेट ही होते जा रहा है धीरे धीरे। एंड उसके बाद जैसे तो यहाँ पर लिखा गया कुछ परीक्षा केंद्र पर गड़बड़ी को लेकर सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। आप लोग को यहाँ पर देख सकते हो कि परीक्षा में केंद्र में गड़बड़ी का मामला भी निकल कर आ रहा है, जो कि यहाँ पर जो है सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी यहाँ पर। एंड उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि मिली जानकारी के अनुसार आयोग की ओर से मामले के अनुसंधान से संबंधित प्रतिवेदन पुलिस से मांगा गया है। यहाँ पर जो लिखा गया कि फिलहाल जो है जेएसएससी के तरफ से यहाँ जो है पुलिस से मांगा गया है जो आप लोग का प्रतिवेदन है, सदर थाना में जो दर्ज मामला है उसका यहाँ पर जो जांच प्रतिवेदन मांगा गया है। एंड उसके बाद इस तो लिखा गया कि हालांकि अब तक यहाँ पर पुलिस की रिपोर्ट प्राप्त नहीं हुई, आयोग को अभी तक जो यहाँ पर जो पुलिस का रिपोर्ट अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है। एंड जेएसएससी ने वर्ष 2023 के सितंबर अक्टूबर माह में पंद्रह सौ बासठ पदों के लिए उक्त परीक्षा ली थी। यहाँ पता है कि इतना आप लोग का सितंबर सितंबर यहाँ अक्टूबर में एग्जाम कंडक्ट होता है। एंड उसके बाद फिर बारह सौ पंद्रह सौ बासठ पोस्ट का यहाँ पर जो है आप लोग का यहाँ जो एग्जाम कंडक्ट हुआ, लेकिन इतना लंबा प्रोसेस, इतना स्टूडेंट को वेट करना पड़ रहा है, बहुत स्टूडेंट परेशान है। क्योंकि यहाँ पर जैसे सी जी एल का देखोगे तो वही हाल है, jssc je का वही हाल है। तो फिर स्टूडेंट क्या करे, कैसे प्रिपरेशन करे, क्या माइंडसेट के साथ प्रिपरेशन करे जब इस तरह का जो सिचुएशन रहेगा। एक एक मतलब प्रोसेस के लिए जो मतलब यहाँ पर जो है प्रोटेस्ट करना पड़ रहा है, आंसर की जारी करना है तो उसके लिए प्रोटेस्ट, फिर आप लोग रिजल्ट के लिए प्रोटेस्ट, तो फिर एग्जाम का क्या मतलब रह जाएगा इस तरह। क्योंकि प्रिपरेशन कर रहा है तो स्टूडेंट वैसे जो है प्रिपेयर अगर हो रहा है एग्जाम के लिए तो उसको रहता है सिलेक्शन लेना है, उतना टाइम भी तो यहाँ निकल रहा है धीरे धीरे। एक तो नहीं है कि आप लोग के पास टाइम बचा हुआ, धीरे धीरे देखोगे 2024 में निकल जाएगा इसी तरह करते करते।
यहाँ पर फरवरी भी निकल चुका है, तो जो भी प्रोसेस है जल्द से जल्द फास्ट करना चाहिए, इतना वेट नहीं करना चाहिए, रिजल्ट को जल्द से जल्द आउट करना ही पड़ेगा। एंड यहाँ पर देखते तो लिखा गया कि परीक्षा टीसीएस के माध्यम से ऑनलाइन ली गई, जेएसएससी ने औपबंधिक उत्तर कुंजी जारी की थी। यहाँ पर एग्जाम भी आप लोग का टीसीएस की तरफ से लिया गया, उसके बाद भी यहाँ जो है देख सकते हो कि गड़बड़ी का यहाँ पर जो मैटर निकल कर आ रहा है, यहाँ पर लिखा भी गया है जो रिपोर्ट आप लोग का मांगा गया है, ठीक है, जो यहाँ पर मामला दर्ज कराया गया उसमें। एंड जेएसएससी ने औपबंधिक उत्तर कुंजी जारी की थी। यहाँ पर लिखा गया कि जेएसएससी जो औपबंधिक उत्तर कुंजी आप लोग का जारी किया गया था, जिस पर अभ्यर्थियों से आप, आपत्ति आमंत्रित की गई थी। यहाँ पर जो ऑब्जेक्शन रेज करने का आप लोग का दिया गया था, जो कि बहुत पहले दिया गया था, मतलब आंसर की आप लोग का जारी होता है, फिर आप लोग का फाइनल आंसर की के बीच में जो डिफरेंस देखोगे तो यहाँ पर जो है बहुत लंबा वेट करना पड़ रहा है सब चीज़ों के लिए आप लोग को। एंड उसके बाद फिर यहाँ पर लिखा गया कि फाइनल उत्तर कुंजी जारी की गई एंड बाद में संशोधित फाइनल उत्तर कुंजी भी आप लोग का यहाँ पर जो है रिस्पॉन्सिव जो जारी किया गया था। उसके बाद अभ्यर्थी रिजल्ट का प्रतीक्षा कर रहे हैं, रिजल्ट का वेट भी हो रहा है इतना दिन से, लेकिन कोई यहाँ पता नहीं अभी तक रिजल्ट का। देख सकते हो क्या क्या निकल कर आ रहा है फिलहाल। उधर जेएसएससी के अध्यक्ष नीरज सिन्हा से पूछे जाने पर उन्होंने बताया कि सदर थाना में दर्ज कराए गए मामले में संबंधित रिपोर्ट पुलिस से मांगी गई है। यहाँ फिलहाल पुलिस से यहाँ पर रिपोर्ट मांगा गया एंड उसके बाद रिपोर्ट आने के बाद आयोग विचार कर आगे का आगे क्या करना है उस पर निर्णय लेगा। तो देखिए यहाँ पर सबसे जो नीचे वाला जो लाइन है यहाँ पर जो है सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यही है। फिलहाल देखते तो लिखा है कि रिपोर्ट आने के बाद आयोग विचार कर आगे क्या करना है उस पर निर्णय लिया जाएगा। तो रिपोर्ट जब तक यहाँ पर मिलता नहीं है एंड रिपोर्ट मिलता है फिर क्या क्या उसमें जो मेंशन है उसके अकॉर्डिंग देखा जाएगा, फिर आप लोग का रिजल्ट जो है जारी होगा या फिर इसको फिलहाल जो है एग्जाम को रद्द किया जाएगा। क्या निकल कर आएगा फिलहाल जो अभी अपडेट नहीं है, फिलहाल रिपोर्ट अभी तक जो मिला नहीं है जेएसएससी को आयोग को। अब देखिए कब तक मिलता है, कब तक आप लोग का रिजल्ट जारी होता है। तो फिलहाल देखा जाए तो रिजल्ट में भी डिले हो सकता है और यहाँ फिलहाल जैसा सिचुएशन आप लोग देख ही सकते हो, फिलहाल कोई अपडेट नहीं है। एक तो वैसे सीजीएल वाले कैंडिडेट्स वैसे परेशान है, अब यहाँ पर जेई का भी देख सकते हो उसी तरह का सिचुएशन है। यहाँ पर एग्जाम सिर्फ जो है देना है, फिर रिजल्ट का जो है कोई यहाँ पता नहीं कि रिजल्ट जो कब तक जारी होगा, ठीक है। सिर्फ स्टूडेंट यहाँ सिर्फ परेशान हो रहे हैं, इतना जो है तैयारी करने के बावजूद जो है टाइम निकल रहा है, प्रिपरेशन कर रहे हैं, सब कुछ जो है आप लोग का जो है वेस्ट हो जाता है जब यहाँ जो जिस तरह का प्रोसेस जो देखने को मिलता है। तो इसके बाद यहाँ पर देखते तो लिखा गया हाईलाइट करके ऊपर देख सकते हो यहाँ पर सितंबर अक्टूबर में आप लोग का डिप्लोमा स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा नहीं आया रिजल्ट वहाँ पर। फिर कुछ परीक्षा केंद्र पर गड़बड़ी को लेकर सदर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। यहाँ पर जो आप लोग का जो हाईलाइट है तो ये न्यूज़ फिलहाल आप लोग का निकल कर आ रहा है। बहुत सारे कैंडिडेट्स यहाँ पर कमेंट करते हैं कि सर क्या जेई का रिजल्ट कब आएगा, कब इसका जो है यहाँ पर जो लिंक एक्टिवेट होगा, कब जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है नोटिस जारी होगा जेई के रिगार्डिंग। लेकिन फिलहाल यहाँ पर देख सकते हो कि सीधा यहाँ पर बता दिया गया है कि रिपोर्ट आने के बाद ही आप लोग का जो है आयोग इस पर विचार करेगा, उसके बाद आप लोग का यहाँ पर जो डिसीजन फाइनल डिसीजन लिया जाएगा, उसके बाद आप लोग का एक नोटिस जो जारी कर दिया जाएगा, जो भी यहाँ पर अपडेट्स होगा आप लोग का, ठीक है।
तो ये फिलहाल यहाँ पर देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट में आप लोग का ही जो अपडेट अभी तक जारी किया गया है। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पर परेशान हो रहे कि सर आखिरकार जो रिजल्ट है जो कब तक जारी होगा, तो यहाँ पर मैंने दिखा दिया आप लोगों को क्या क्या फिलहाल जो यहाँ पर जो मैटर चल रहा है। यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ फिलहाल जो परीक्षा केंद्र पर गड़बड़ी का मामला सामने आया, जो कि प्राथमिकी दर्ज कराया गया था सदर थाना में। तो ये सब अपडेट है। तो कोई भी अपडेट और आप लोग का फिलहाल यहाँ पर जो कभी भी आता है, अभी देखिए आएगा क्या प्रोसेस होता है, तो मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो पसंद वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो भी यहाँ पर वेट कर रहे हैं कि सर जेई का रिजल्ट कब तक आएगा, क्या अपडेट्स है नहीं है, तो वो भी फिलहाल यहाँ पर देख लेंगे। तो रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को यहाँ जो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट का। Thank you.